मैं हूँ मोना और आप लोग देख रहे हैं भूजपुरी मीडिया भूजपुरी सिनिमा के चटपटी खबरों के लिए इस चानल को सब्सक्राइब करें हैं वैसे तो हर शुक्रवार को सिनिमा घरों में कोई ना कोई फिल्म प्रदर्शित होते रहती है लेकिन इस पार बॉक्स ओफिस पर हिंदी और भूजपुरी की दो बड़ी फिल्में आमने सामने हैं एक तरफ चाहन निर्देशक सुभाश कपुर की अक्षय कुमार अभिनिट जॉली एलेल भी दो है जो की पहली फिल्म का सीक्वेल है वही भूजपुरी में स्टार सिंगर वह अभिनेता पावन सिंग की बहु प्रतीक्षित और फूल्ट्यू एक्षिन फिल्म सरकार राज को भी बंपर ओपनन मिली है दोनों ही फिल्में इस शुकरवार एक साथ पुरे देश में प्रदर्शित की गई है पावन सिंग ने इस समय फिल्म रिलीज को लेकर किये गए एक सवाल के जवाब में बताया कि अभी हाल फिल हाल भूजपुरी फिल्म जगत एक बदलाओ के दोर से गुजर रहा है यहाँ अब सिर्फ अच्छी फिल्मों की मांगी जोड़ पकड़ रही है तो इस समय इस सवाल का कोई मतलब नहीं रह जाता कि हिंदी में कोई बड़ी फिल्में रिलीज है की नहीं क्यूंकि हमारी भूजपुरी फिल्में अधिक्तर सिंगल स्क्रीन थियेटर में ही अभी भी प्रदाशित हो रही है जिनके दर्शक को अभी भी भूजपुरी का ए दरने अच्छा व्यवसाय किया था फिल्म सरकार राज भोजपुरिया दर्शकों की डिमांड और मांदंड पर खरा उतर रही है जिससे की दर्शक थियेटर की और तेजी से आकरशित हो रहे हैं आज फिल्म को जबन दर्श्तो पनन मिलने के पीछे भी एहीं कारण है कि फि लाड़ी अक्षे कुमार और सल्मान खान के भी पुरे देश में से अपनी फैन फॉलोइंग है लेकिन पावन सिंग जैसे भूजपुरी के सुपस्टार भीनेताओं की मांग भी जोरों पर है यही कारण है कि फिल्ममेकर और डिस्ट्रीब्यूटर पावन सिंग की कोई भी फिल्म रुलीज करने मैं ही चक नहीं दिखाते पावन सिंग अपने आवाज और अपने दमदार अभिनय के दम पर लोगों के बीच अपनी पहचान बना चुके हैं जिससे कि उनकी कोई भी फिल्म आसानी से दर्शकों की भीर जुटा लेती है उमीद है कि सरकार राज भी क कहते हैं कि हमा शानवित्थे की फिल्म को अच्छी ओपनेंग ही मिलेगी जो की सच साबित हुई वहीं पवन सिंग के साथ ही कलाकार मुनालिसा अक्षरा सिंग काजाल रागवानी वरानी चटा जी भी फिल्म की शांदार ओपनेंग से काफी प्रसन है झाल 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 भोश्पुरी इंडस्टी की चटपटी खबरों के लिए सस्क्राइब करें भोश्पुरी मीडिया